नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग सब अच्छे होंगे। समय हो चुका है दोस्तों करंट अफेयर अपडेट का और मैं आपके सामने करंट अफेयर अपडेट लेकर उपस्थित हूं। दोस्तों कल थोड़ा सा क्लास में थोड़ा सा डिसबैलेंस हुआ था क्योंकि तबीयत थोड़ा सा नाजुक थी। आज मैं बिल्कुल पूरी तरीके से फिट हूँ। आपकी दुआओं से आपने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, इतना वीडियो को अच्छे तरीके से देखा, यानी कि आपने मेरी फीलिंग को समझा। ठीक है, चलिए हम इसी तरीके से आपके लिए मेहनत करते रहेंगे। और आज करंट अफेयर में ऐसा मान चलिए कि हंड्रेड प्रतिशत हंड्रेड प्रतिशत करंट अफेयर और प्लस स्टैटिक काम आने वाला है आपको। ठीक है, अभी तक ऐसा लगता था कि सत्तर पचहत्तर परसेंट ऐसे क्वेश्चन होते हैं, लगभग एक दो क्वेश्चन मिस होता है, परंतु आज के जितने भी क्वेश्चन आपके लिए एनालिसिस करेंगे हम लोग वो सब एकदम टॉप लेवल के हैं। ठीक है, तो टाइम को ना बर्बाद करते हुए, ना बातचीत का सिलसिला जारी रखते हुए हम शुरू करते हैं, अपने करंट अफेयर पर आते हैं। ठीक है, देखिए पहला क्वेश्चन है, हाल ही में यूएन ने न्यूयॉर्क में, पहला क्वेश्चन क्या है बेटा, हाल ही में यूएन ने यानी संयुक्त राष्ट्र ने न्यूयॉर्क में छियालीस वर्षों में अपना पहला जल सम्मेलन, अपना पहला जल सम्मेलन, जब भी कोई पहली बात होती है तो उसको याद कर ले करो, पहला जल सम्मेलन आयोजित किया है। ठीक है, अब ये 2030 में एसडीजी लक्ष्य है, यानी कि state sustainable development goal, sustainable development goal का सिक्स नंबर है क्या, स्वच्छ जल एवं स्वच्छता, ये लक्ष्य है, गोल है हमारा। ठीक है, छठा स्वच्छ जल एवं स्वच्छता हमारा छठा लक्ष्य है। सत्रह गोल है, उसमें तो छठा यही है। थीम की अगर हम बात करें तो अवर वाटर सैड मोमेंट, ये इसकी थीम है। कई बार थीम भी पूछ ली जाती है, अवर वाटर सैड मोमेंट। भारत ने स्वच्छ जल के लिए क्या क्या पहल शुरू की है, ये भी भारत के अकॉर्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। लिख लीजिए, छाप लीजिए, बिल्कुल एक नंबर फंसने वाला, कई बार डायरेक्ट अभियान पूछ लिया जाता है। तो देखिए पहली अभियान शुरू किया है स्वच्छ भारत मिशन, ये 2014 में शुरू किया गया था। फिर दूसरा है जल जीवन मिशन, ये 2019 में शुरू किया गया था, बिल्कुल ऐसे छाप लीजिए बिल्कुल। ठीक है, तीसरा है जल क्रांति अभियान 2015 में शुरू किया गया था। राष्ट्रीय जल मिशन 2019 में शुरू किया गया था। राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम 2016-17 में शुरू किया गया था। समग्र जल प्रबंधन 2016-17 में शुरू किया गया था। जल शक्ति अभियान 2019 में किया गया था। और अटल भूजल योजना 25 दिसंबर 2019 को शुरू किया गया। ये है भारत की तरफ से कुछ पहल जो स्वच्छ जल के लिए शुरू की गई थी। तो इस तरीके से आपको स्टैटिक प्लस करंट अफेयर के साथ हमने ये ऐप को लिंक कर दिया गया है। ठीक है, अगर जो भाई अभी भी हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं परंतु उन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, वह चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में भेजें कि देखिए पहली बार आपके सामने ऐसा कंटेंट प्रोवाइडर आ चुका है जो फ्री में आपको इतना कुछ दे रहा है कि आपको ना स्टैटिक पढ़ने की ज़रूरत है, ना करंट अफेयर ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है, बड़ी बड़ी किताबें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अब बिल्कुल छोटे में कम में काम हो जाएगा। ठीक है, स्मार्ट प्लान करना है, स्मार्ट स्टडी करनी है, हार्ड वर्क नहीं करना है, स्मार्ट वर्क करना है, मैं बता रहा हूँ आपको।
ठीक है बेटा, तो दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्या है, भारत 2026 तक दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा, अरे वाह, दूसरा सबसे बड़ा सौर निर्माता बन जाएगा। अरे याद कर लो, रट्टा मार लो रे, याद, दुनिया सबसे बड़ा सौर निर्माता बन जाएगा 2026 तक। इसका मतलब पहला कौन है? पहला चीन है, वही रहेगा। वर्तमान में भारत की स्थिति क्या है? चौथे नंबर पर है। ठीक, भारत का पहला राज्य जो सबसे ज़्यादा सौर ऊर्जा देता है वो कौन है? राजस्थान। भारत का पहला राज्य जो सबसे ज़्यादा सौर ऊर्जा देता है वो कौन है? राजस्थान। भारत का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र वो तमिलनाडु में है। भारत का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर है? तमिलनाडु में। कई बार ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर यहाँ पर स्टैटिक, फिर भारत का पहला सौर शहर किसे कहा जाता है? आनंदपुर साहिब, पंजाब। आनंदपुर साहिब क्या है? पंजाब। ठीक, फिर विश्व से जोड़ दो, विश्व का सबसे बड़ा सोलर प्लांट जो है वो भड़ाला जोधपुर में है, भड़ाला जोधपुर में। देखिए ये भी हो गया याद। बिल्कुल ऐसे हैं मोती के मोती क्वेश्चन, बिल्कुल मोती मोती वाले क्वेश्चन। नेक्स्ट, नेक्स्ट है भारतीय मूल की पांच अमेरिकी वित्त में अमेरिकी वित्त की 100 सबसे प्रभावशाली महिलाओं की सूची में शामिल किया। कितने को? पांच को। अनु अयंगर पहली, मीना फ्लाइंग दूसरी, तीसरी, और रूपल जे भंसाली तीसरी, सोनल देसाई चौथी, पांचवी सविता सुब्रमण्यम। इनमें से एक क्वेश्चन ऐसा था, इनमें से कौन सी उन पांच महिलाओं से संबंधित नहीं है, इन्हें पांचों के पांच नाम होने होने चाहिए बिल्कुल। ठीक है, नेक्स्ट में अगर हम बात करते हैं तो धोनी रैना सहित पांच भारतीयों को एमसीसी मेलबोर्न क्रिकेट क्लब में मानद रैंक शुरू की गई है। यहाँ पर एमसीसी में। तो देखिए नंबर एक पर धोनी याद रख लो, दूसरे पर रैना याद रख लो, तीसरे पर युवराज याद रख लो। तो ये तो हो गया पुरुष क्रिकेटर, और मिताली राज और झूलन गोस्वामी ये हो गई महिला क्रिकेटर। इस तरीके से हमने चार क्वेश्चन जो है करंट अफेयर के अपडेट कर लिए हैं। और किससे लिंक करे हैं ये, ये करें हमने स्टैटिक से लिंक। ठीक है, अब दिल था दिल थाम कर बैठ जाइए, क्योंकि अब आने वाले क्वेश्चन जो है वो और भी इससे ज़्यादा यूनिक हैं, वो इससे भी ज़्यादा यूनिक है, और उनको एक एक क्वेश्चन को जो है हम अलग से बिल्कुल अच्छे तरीके से उनको एनालिसिस करने वाले हैं। ठीक है, एक एक क्वेश्चन को एनालिसिस करेंगे, टेंशन बिल्कुल कुछ लेनी नहीं है भाई, आपको प्रेशर नहीं लेना है पढ़ाई तैयारी में। ठीक है भाई, तैयारी में कोई भी प्रेशर नहीं लेना आपको, ये बात अपने माइंड में उतार लीजिए अच्छे से। ठीक है, बिल्कुल आप तो नोट्स बना लीजिए, शॉर्ट नोट्स बना लीजिए, बुलेट पॉइंट बना लीजिए। लास्ट टाइम में एग्जाम के टाइम पे इसी को पढ़ के चले जाना, फिर देखते हैं कि कैसे। आप कभी कई बार ये कहते हो ना कि सर करंट अफेयर नहीं फंसा, आपका फंसेगा, अब फंसेगा, क्योंकि अभी तक तुम सही प्लेटफॉर्म पर तैयारी कब कहाँ कर रहे थे, सही कर कहाँ रहे थे तैयारी। चलिए पांचवा क्वेश्चन आपका आपकी डिस्प्ले पर। यूक्रेन ने, यार यूक्रेन के, यूक्रेन के राष्ट्रपति, यूक्रेन के राष्ट्रपति कौन है? वोलोडिमिर जेलेंस जेलेंस्की। कौन है? वोलोडिमिर डिमिर जेलेंस्की।
जेलेंस्की, ठीक है, जेलेंस्की को पोलैंड, पोलैंड का शीर्ष सम्मान, शीर्ष सम्मान सब क्या है शीर्ष सम्मान, क्या है शीर्ष सम्मान? वो है सफ़ेद, सफ़ेद ईगल अवार्ड, अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है भाई, अवार्ड सम्मानित किया गया, यानी यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोडिमिर जेलेंस्की को पोलैंड का शीर्ष सम्मान से सम्मानित किया गया है। ठीक है, अगर हम बात करें इसमें कि अगर आप पोलैंड की बात करें तो यू पोलैंड के ये हो गए यूक्रेन के राष्ट्रपति, तो पोलैंड के भी राष्ट्रपति हमें पता होना चाहिए। पोलैंड के राष्ट्रपति जो है वो इनका भी हमें पता होना चाहिए भाई, क्योंकि कई बार एग्जाम में पूछा जा सकता है पोलैंड के राष्ट्रपति का नाम। तो पोलैंड के राष्ट्रपति कौन है? आंद्रे डुडा। कौन है? आंद्रे, आंद्रेज, आंद्रे डूडा, डूडा। ये हो गए पोलैंड के। कहाँ के हो गए भैया? पोलैंड के। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा लेटेस्ट में। लेटेस्ट में तो हो गया करंट अफेयर। एक बार करंट अफेयर देखो, यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोडिमिर जेलेंस्की को पोलैंड का शीर्ष सम्मान दिया गया है। ठीक है, और ये सफ़ेद ईगल अवार्ड है और पोलैंड के राष्ट्रपति कौन है? आंद्रेज डूडा। अब लेटेस्ट में अगर बात करें तो यूक्रेन ने, यूक्रेन को, यूक्रेन को आईएमएफ ने, आईएमएफ, आईएमएफ कितने? आईएमएफ पंद्रह पॉइंट छः अरब डॉलर, अरब डॉलर कर्ज देगा। क्या करेगा? इतना कर्ज देगा। लेटेस्ट में की बात हो गई। दूसरी लेटेस्ट की अगर हम बात करें तो पोलैंड यूक्रेन को, पोलैंड यूक्रेन को, यूक्रेन को लड़ाकू विमान, लड़ाकू विमान देने वाला, देने वाला पहला नाटो देश बना, पहला नाटो देश बना। ये हो गया लेटेस्ट में। फिर एक आपने नाम सुना होगा लेटेस्ट में, ऑपरेशन गंगा। क्या? ऑपरेशन गंगा नाम सुना है? ठीक है, ये क्या है? यूक्रेन से, यूक्रेन से भारतीय, भारतीयों को वापस लाने के लिए, वापस लाने के लिए ये चलाया गया था। ठीक है, तो देखिए पांचवें क्वेश्चन से कितना कुछ मिल गया है, पांचवें क्वेश्चन से कितना कुछ मिल गया बेटा, एक बार रिवाइज करेंगे हम इसको। यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोडिमिर जेलेंस्की को पोलैंड का शीर्ष सम्मान मिला। पोलैंड का सम्मान क्या है? सफ़ेद ईगल अवार्ड। पोलैंड के राष्ट्रपति कौन है? आंद्रे डूडा। ठीक है, लेटेस्ट में यूक्रेन को IMF, Indian monetary fund, Indian monetary fund, sorry international monetary fund क्या करेगा? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष इसको कहते हैं, पंद्रह पॉइंट छः अरब डॉलर का कर्ज देगा। पोलैंड यूक्रेन को लड़ाकू विमान देने वाला पहला नाटो देश बना है। ऑपरेशन गंगा यूक्रेन भारतीयों को वापस लाने का था ये। ये क्या था? ऑपरेशन, ऑपरेशन गंगा। इसका क्वेश्चन पूछ भी लिया है। तो पांच क्वेश्चन हमारे यहाँ से बन गए हैं, पांच क्वेश्चन हमारे यहाँ से बन गए हैं। हम छठे क्वेश्चन की ओर अग्रसर हो रहे हैं।
छठे क्वेश्चन की ओर हम बढ़ रहे हैं आगे। टेंशन आप लेने नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि टेंशन लोगे तो बिना फालतू में याद तो होने वाला है नहीं आपको टेंशन से, ठीक है भाई, आपको टेंशन से याद नहीं होने वाला है, ठीक है, थोड़ा सा इसको याद रखना आपको, ठीक है। अब देखिए छठा क्वेश्चन क्या है। छठा क्वेश्चन है आपका आरबीआई के गवर्नर, आरबीआई के 25वें गवर्नर लिख लो, 25वें गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। शक्तिकांत दास ने, शक्तिकांत दास ने 6 अप्रैल को, 6 अप्रैल 2023 को, 6 अप्रैल 2023 को वित्त वर्ष, वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस, तेईस चौबीस, दो हज़ार तेईस चौबीस, दो हज़ार तेईस चौबीस की पहली, पहली, पहली मॉनिटरिंग पॉलिसी का ऐलान किया। मॉनिटरिंग पॉलिसी, मॉनिटरिंग पॉलिसी का क्या करा है? ऐलान, ऐलान। और इस ऐलान में एक सबसे खास बात यह है, एक सबसे खास बात क्या है कि यहाँ पर जो है आपकी रेपो रेट नहीं बढ़ी है, रेपो रेट नहीं बढ़ी है, जितनी थी इतनी है, यानी कि 6.5 थे 6.5 है। जब रेपो रेट की बात कर ली है तो आप यहाँ पर रेपो रेट की जगह एस डी जी याद रख लो, S, S D F, S D F, ये दर कितनी है? एस डी एफ दर है 6.25। इसके बाद में सीमांत दर कितनी है? तीसरी जो होती है वो कौन सी होती है? सीमांत दर, ये कितनी है अभी भी? ये है 6.75। सारी दरें याद कर लो आप। चौथी है बैंक दर, बैंक दर, तो बैंक दर कितनी है इस टाइम? 6.7%, ये सब प्रतिशत में है, ठीक है भाई। इसके बाद में अगर हम बात करें तो C R R R, reverse repo rate, reverse repo rate ये कितनी है? 3.25%, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें C R R, C R R, ठीक है, करंट रिजर्व रेपो रेट, ठीक है, तो इसका कितना है? यह है 4.5%। एक नाम सुना होगा S L R, S L R, ये कितनी है? 18%। लो जी, अब बताओ तुम क्या करना है इसमें, कुछ तो रहा है नहीं इसमें, सारा तो बता दिया हमने, बताओ सारा बता दिया ना। अब बताओ इतना कौन कौन करता है एनालिसिस भाई? इतना हम करते हैं एनालिसिस, ठीक है, हम करते हैं एनालिसिस, ठीक है। तो क्या है, आरबीआई ने 25वें गवर्नर शक्तिकांत दास ने 6 अप्रैल 2023 को वित्त वर्ष 2023-24 की पहली मॉनेटरी पॉलिसी ऐलान की है, जिसमें रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया गया है। एसडीएफ कितनी होगी? 6.25 हो चुकी है। सीमांत दर जो हो चुकी है 6.75 हो चुकी है। बैंक दर जो हो गई 6.75 हो चुकी है। सीआरआर जो हो चुकी है 3.325 हो चुकी है। C R R, sorry R R R, C R R जो हो चुकी है 4.5 हो चुकी है और एसएलआर जो हो चुकी है 18% हो चुकी है यहाँ से, ठीक है भाई।
यहाँ से आपके छः क्वेश्चन हो चुके हैं, ठीक है, यानी कि हम बहुत स्पीड से बढ़ रहे हैं और बहुत अच्छे क्वेश्चनों के साथ बढ़ रहे हैं, ठीक है भाई। तो अभी क्या है, हाल ही में जो है ना, हाल ही में, हाल ही में काशी, यानी कि हाल ही में अगर हम बात करें तो देखिए सातवां क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, तो जीआई टैग, टैग में 2023 में, 2023 में जो है, ठीक है, केरल सबसे ऊपर है, केरल सबसे ऊपर स्थान पर है, ठीक है, सबसे ज़्यादा 2023 में केरल को जीआई टैग मिले हैं और इनकी संख्या जो है वो कितनी है, छः। इनकी संख्या कितनी है, छः। दो हज़ार तेईस तेईस में छः मिले हैं, ठीक है जी, 2023 में कितने बढ़े हैं, छः, ठीक है। परंतु अब यूपी, यूपी भी आगे बढ़ गया है, यूपी में कितने मिले हैं, ग्यारह संख्या, ठीक है, कितनी संख्या हो चुकी है, ग्यारह हो चुकी है यूपी की भी। अब यहाँ थोड़ी सी और बात करें तो हाल ही में बनारसी लंगड़ा आम, हाल ही में क्या है, यानी कि आज की बात है, हाल ही में बनारसी, बनारसी लंगड़ा आम, ठीक है, इसे जीआई टैग मिला है। फिर है बनारसी पान, बनारसी पान को जीआई टैग मिला है, ठीक है। फिर एक आपका है रामनगर की भांडा, रामनगर की भांडा, भांडा ये क्या है, ये है सफ़ेद बैंगन, सफ़ेद गोल बैंगन, सफ़ेद गोल बैंगन है ये, ठीक है, इसको भी जीआई टैग दिया गया है, ठीक है जी, इसको भी जीआई टैग दिया गया है। अब तक यूपी में जो हो चुके हैं वो यूपी के अब तक जो हो चुके हैं वो पैंतालीस जीआई टैग हो चुके हैं। कितने, पैंतालीस जीआई टैग हो चुके हैं यूपी के। तो यहाँ से इतना हो गया करंट अफेयर क्वेश्चन, ठीक है। तो जीआई टैग में दो हज़ार तेईस में केरल सबसे ऊपर है, ठीक है, इसे छः भी मिले हैं पीछे, परंतु अब यूपी में ग्यारह और हो गए हैं ऐड, तो अब टोटल कितने हो चुके हैं यूपी में पैंतालीस हो चुके हैं। हाल ही में बनारसी लंगड़ा आम को मिला है, बनारसी पान को मिला है, रामनगर की भांडा जिसे कहते हैं हम सफ़ेद गोल बैंगन, ठीक है, इसको जीआई टैग दिया गया है। क्लियर भाई, बताओ समझ में आ गया नहीं आ गया? आना चाहिए भी समझ में, क्यों नहीं आएगा समझ में, ठीक है, समझ में आना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई भी दिक्कत वाली बात बेटा नहीं है। अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट में बात करते हैं आठवें क्वेश्चन की तरफ। आठवां क्वेश्चन हमारा जो है, पेरू को 2023 में, पेरू को 2023 फीफा अंडर 17 की मेज़बानी से हटा दिया है, हटा दिया है बेटा, याद रख लो इसको, सेवनटीन से पूछा जाता है, ठीक है भाई। अब ये क्या है कि इसका जो होस्ट कर रही है वो टीमें कौन सी कर रही हैं, अब होस्ट जो कर रही है वो कौन कौन कर रही है, तो पहली अर्जेंटीना, अर्जेंटीना, ठीक है। दूसरी अगर हम बात करें तो ब्राज़ील, ब्राज़ील होस्ट कर रही है। तीसरी अगर हम बात करें होस्ट करने वाली कोलंबिया, कोलंबिया और चौथा अगर हम बात करें मैक्सिको, मैक्सिको। तो ये कर रही हैं होस्ट, चार टीमें कर रही हैं इसको होस्ट। टोटल टीमें कितनी भाग लेंगी इसमें? 24 टोटल टीमें भाग लेने वाली हैं इसमें, 24 टोटल टीमें जो है भाग लेने वाली हैं, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि इसका जो फीफा, फीफा का जो अध्यक्ष है, अध्यक्ष, उनके नाम बता देता हूँ क्या है। तो नाम है जियानी, जियानी, तो जियानी है, जियानी इन्फेंट्रो, इन्फेंट्रो, टियो, इन्फेंटियो, ठीक है जी। ये हो गया यहाँ से। अगर हम बात करें इसका, एक और बात करें कि इसका जो हेडक्वार्टर है, हेडक्वार्टर से भी क्वेश्चन आता है, ज्यूरिक, ज्यूरिक कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड, मेरे ड्रीम सिटी, ठीक है, क्या है? स्विट्जरलैंड। अगर हम बात करें फीफा, फीफा वुमेन, वुमेन 2023 कप, <coughs> सॉरी 2023 कप की मेज़बानी कौन करेगा? तो मेज़बानी करेगा ऑस्ट्रेलिया प्लस न्यूजीलैंड। कौन करेगा? ऑस्ट्रेलिया प्लस न्यूजीलैंड। ऐसा लिख लो बस, कर लो याद इसे, छापो छापो भाई छापो। पेरू को 2023 under, under FIFA under 17 की मेज़बानी से हटा दिया गया है। होस्ट जो करेंगे अब अर्जेंटीना करेगी, ब्राज़ील करेगी, कोलंबिया करेगी, मैक्सिको करेगी और 24 टीमें इसमें भाग लेने वाली हैं। फीफा अध्यक्ष जो है जियानी इन्फेंटिनो है, हेडक्वार्टर है ज्यूरिक, और फीफा वुमेन जो है वर्ल्ड कप जो होगा वो 2023 कहाँ होगा? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होगा जी। <coughs> अभी भी तबीयत थोड़ी सी नाचीज़ है, थोड़ी सी हो रही नाजुक, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम भी लड़ते रहेंगे, ठीक है, ठीक है भाई, हम भी लड़ते रहेंगे, टेंशन ना लो आप, ठीक है। हम हटने वाले नहीं हैं, हम हटने वाले नहीं हैं ऐसे, ठीक है, ठीक है। एडीबी वित्तीय वर्ष 2023-24 में आर्थिक वृद्धि दर, यानी कि एडीबी ने, एडीबी किसे क्या, क्या कहते हैं? एशियाई विकास बैंक कहते हैं, ने, ने वित्त वर्ष, वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस डैश चौबीस ने दो हज़ार में आर्थिक, आर्थिक वृद्धि दर, वृद्धि दर घटकर, घटकर छः पॉइंट चार, छः पॉइंट चार प्रतिशत का अनुमान, अनुमान लगाया, ठीक है भाई, ये हो गया। अब दूसरा अनुमान क्या है? दो हज़ार चौबीस डैश पच्चीस में क्या रहने का अनुमान है? दो हज़ार चौबीस डैश पच्चीस में अनुमान है छः पॉइंट सात प्रतिशत रहने का, ठीक है भाई। अगर ये तो बात होगी करंट अफेयर की। अब हम बात करते हैं थोड़ी सी इसकी स्थापना की। स्थापना, एडीबी की स्थापना, ठीक है। तो इसकी स्थापना हुई थी 19 जुलाई और 1966 में, ठीक है भाई। अगर हेडक्वार्टर की बात करें तो हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मनीला में। मनीला में क्या है इसका हेडक्वार्टर? फिलीपींस में। इसमें सदस्य देशों की अगर हम बात करें, सदस्य देशों की बात करें तो अड़सठ सदस्य देश हैं। अब देखिए मज़े की बात, एशिया प्रशांत क्षेत्र के जो देश हैं देखिए वो कितने हैं, वो कितने हैं 48, ठीक है। और अन्य क्षेत्र के जो देश हैं, अन्य क्षेत्र वैसे नाम एशिया है, और कितने हैं यहाँ पर, ये हैं 19। और एक क्षेत्र जो है ना, एक, एक क्षेत्र जो है वो सम्मिलित है। क्या है, सम्मिलित, सम्मिलित यानी द्वीपीय क्षेत्र इसको कहते हैं। तो ये है यहाँ की कंडीशन, ठीक है, ये कंडीशन है यहाँ की। तो ये तो हो गया हमारा यहाँ से अभी तक, ठीक है। अब अगर बात करें यहाँ से, तो हाल ही में एडीबी ने जो है, हाल ही में एडीबी ने जो क्या काम करा है, अगर यहाँ लिखना है तो एडीबी ने हाल ही में चार राज्यों को, चार राज्यों को जो है ऋण दिया है भारत के। क्या दिया है, ऋण, भारत के ऋण दिया है चार राज्यों को। और वो चार राज्य कौन है, पूर्वोत्तर, पूर्वोत्तर राज्य हैं। क्या है भैया, पूर्वोत्तर राज्य। एक क्वेश्चन ये बन गया, एक क्वेश्चन ये बन गया पुराना, मतलब लेटेस्ट में। दूसरा क्वेश्चन जो बनाने वाला हूँ वो मैं क्या बनाने वाला हूँ, देखिए क्या है। एडीबी ने जो है कोविड प्रतिक्रिया के लिए भारत को, एडीबी ने कोविड प्रतिक्रिया के लिए, प्रतिक्रिया के लिए भारत को, भारत को एक पॉइंट पाँच, एक पॉइंट पाँच बिलियन, एक पॉइंट पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर ऋण दिया, एक पॉइंट पाँच बिलियन अमेरिकी ऋण दिया, ठीक है भाई। उर्जित पटेल जो हैं अभी यहाँ देखिए तीसरा क्वेश्चन क्या बनेगा, उर्जित पटेल, उर्जित पटेल अभी जो है ए आई आई बी के उपाध्यक्ष बने हैं, उपाध्यक्ष बने हैं किसके, ए आई आई बी के। क्या होता है ये, Asian infrastructure, Asian infrastructure, Asian infrastructure investment bank, ठीक है भाई। तो ये देखो तीन क्वेश्चन बन गए इससे रिलेटेड, समझ लीजिए एक बार और समझेंगे क्या है। एडीबी एशियाई विकास बैंक, ठीक है, एडीबी एशियाई विकास बैंक ने वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में आर्थिक वृद्धि दर घटाकर कितनी बताई है, छः पॉइंट चार अनुमान लगाए, तो दो हज़ार चौबीस पच्चीस में कितना हो जाएगा, छः पॉइंट सात हो जाएगा। स्थापना उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ छियासठ को, हेडक्वार्टर मनीला, स्थाप सदस्य देश हैं अड़सठ, एशियाई प्रशांत क्षेत्र अड़तालीस है, अन्य क्षेत्र उन्नीस है, एक सम्मिलित क्षेत्र है। एडीबी ने चार राज्यों को हाल ही में ऋण दिया है, वो पूर्वोत्तर राज्य हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या है, एडीबी ने कोविड प्रतिक्रिया के लिए भारत को एक पॉइंट पाँच बिलियन डॉलर का ऋण दिया है, ठीक है। तीसरी है सहायता, मैंने सहायता दी है। यहाँ पर Urjit Patel A I I B के जो है उपाध्यक्ष बने हैं, एशियाई इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक है ये, ठीक है जी, ये है ये वाली बैंक। तो ये हमारे हो चुके हैं नौ क्वेश्चन। कितने हो चुके हैं हमारे बेटा, नौ क्वेश्चन हो चुके हैं। बहुत प्यारे, बहुत स्पीड से चल रहे हैं हम लोग, ठीक है, क्योंकि कम समय में बहुत कुछ नॉलेज। आप तो बस नोट करते हो, बुलेट पॉइंट बना लो और फिर देखो एग्जाम के बिल्कुल करीब आकर, ठीक है, एग्जाम के करीब आकर इनको जो है फिर आप नोट कर लेना, आप इनको नोट कर लेना बिल्कुल। अब देखिए हमारा लास्ट क्वेश्चन क्या बना है, हमारा लास्ट क्वेश्चन जो बना है वो है बांदीपुर राष्ट्रीय उत्थान, यानी कि दसवां क्वेश्चन जो है वो हमारा क्या है, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान को 50 वर्ष हो गए पूरे, 50 वर्ष पूरे, ठीक है। ये वाली बात तो हमने कर ली थोड़ी सी, ठीक है, 50 वर्ष पूरे हो गए हैं। अब क्या था कि सत्रह उन्नीस सौ तिहत्तर में ये वन्य जीव के रूप में, वन्य जीव के रूप में बना था, जबकि 1974 में प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट टाइगर के रूप से इसे टाइगर रिजर्व बना दिया था। टाइगर रिजर्व, टाइगर क्या बना दिया था? रिजर्व, 1974 में, ठीक है भाई। अब ये क्या है, ये दूसरी बात, ये तो इतनी तो होगी यहाँ से। अब बात करते हैं इससे लेटेस्ट क्या है, यानी कि लेटेस्ट करंट अफेयर क्या है इसमें, लेटेस्ट करंट अफेयर क्या है इससे रिलेटेड बांदीपुर यानी कर्नाटक से, ठीक है। कहाँ पर है ये? कर्नाटक में, कर्नाटक। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कहाँ पर है बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, कर्नाटक में, ठीक है। अब बात करते हैं कर्नाटक से रिलेटेड, तो छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव, पहला क्वेश्चन कौन सा हो गया? छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा सम्मेलन, सम्मेलन कहाँ पर हुआ? हुबली, हुबली धारवाड़, धारवाड़, ठीक है, यहाँ पर हुआ ये हुबली धारवाड़ में हुआ। कर्नाटक की नवीनीकरण ऊर्जा नीति की मंजूरी दी, यानी कि दूसरा क्वेश्चन क्या है, कर्नाटक ने, कर्नाटक ने, कर्नाटक ने क्या करा है? नवीनीकरण ऊर्जा, नवीकरणीय ऊर्जा को क्या क्या रहा है? मंजूरी दी है, मंजूरी दी है। इस नीति को क्या करी है? मंजूरी। तीसरे क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो कर्नाटक ने पुलिस में, तीसरा क्या है, कर्नाटक ने, कर्नाटक ने पुलिस, पुलिस में ट्रांसजेंडरों को, ट्रांसजेंडरों को, ट्रांसजेंडरों को आरक्षण, आरक्षण की घोषणा की, और कितने की? एक प्रतिशत की, एक प्रतिशत घोषणा की। ये बन गया क्वेश्चन यहाँ से। चौथा है कर्नाटक में मवेशी वध। चौथा क्वेश्चन क्या है, कर्नाटक में, कर्नाटक में मवेशी वध, मवेशी वध, ठीक है, की रोकथाम के लिए, की रोकथाम के लिए, रोकथाम के लिए और संरक्षण के लिए, और संरक्षण के लिए, के लिए विधेयक पारित। क्या हुआ है? विधेयक पारित हो गया है। क्या हो गया? विधेयक पारित। तो देख लीजिए इसको ज़रा एक बार और रिवाइज कर लें इसको, एक बार रिवाइज और कर लेते हैं क्या है। देखिए, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है, पचास वर्ष पूरे हो गए हैं। उन्नीस सौ तिहत्तर में वन्य जीव के रूप में घोषित किया गया है, ठीक है। उन्नीस सौ चौहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर के रूप में टाइगर रिजर्व बना दिया गया। छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा सम्मेलन हुबली धारवाड़ में हुआ है। कर्नाटक ने नवीकरणीय ऊर्जा को मंजूरी दे दी है। कर्नाटक ने पुलिस में ट्रांसजेंडरों का आरक्षण की घोषणा की एक परसेंट, और कर्नाटक ने ही मवेशी वध की रोकथाम के लिए और संरक्षण के लिए जो है बिल विधेयक पारित किया है और लेटेस्ट यही है आपका, ठीक है भाई। तो इस तरीके से आज का जो हमने करंट अफेयर को जो है कवर किया है फुल एनालिसिस के साथ। तो दोस्तों अगर आपको सेशन में मज़ा आया है तो अपने दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा लें, जिससे कि आने वाला जो है नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सा, देखो हमारे साढ़े छः बजे जो है करंट अफेयर अपडेट हो जाता है, ठीक है। लगभग दो बजे ढाई बजे जो है हम दोपहर में ढाई बजे जो है आपके लिए जो है कोई ना कोई लेटेस्ट खबर डालते हैं, जिससे कि आपको भर्ती के बारे में कुछ ना कुछ पता चलता रहे। और शाम को फिर आठ बजे जो है हमारी रीजनिंग की क्लास होती, सॉरी हिंदी की प्रैक्टिस सेट होता है, एक दिन हिंदी का और एक दिन रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट होता है, इस तरीके से करते हैं। और हम रात को दस बजे, हम रात को दस बजे जो है आपके लिए मैथ या रीजनिंग इनमें से कोई एक क्लास डाल देते हैं। तो हमारी क्लासें लगातार चल रही हैं, आप तैयारी बेधड़क करके करिए। प्ले लिस्ट बना दी गई है, आधुनिक इतिहास की प्ले लिस्ट बनी हुई है और स्टैटिक जीके के, के जो है फैक्ट फैक्ट बहुत ज़्यादा हैं, आपके करंट ट्रिकली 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 बहुत सारी क्लासें बना दी हैं, ठीक है। तो दोस्तों हमारे चैनल से जुड़े रहिए। अगर आपको तैयारी बिल्कुल निःशुल्क करनी है, बिल्कुल धुआंधार तरीके से करनी है तो चैनल से जुड़े रहिए, ठीक है। और बेल आइकन जरूर दबा दें जिन्होंने अभी सब्सक्राइब नहीं किया। देखिए अगर सब्सक्राइब नहीं करोगे तो फिर आप हमारी, हमारी वीडियोज़ ढूंढोगे, सब्सक्राइब कर दोगे तो आपके पास पहुंच जाएगी बिना फाल बिना फालतू टाइम इधर उधर करने से अच्छा है कि सीधा नोटिफिकेशन पहुंचेगा, ठीक है। तो नोटिफिकेशन जैसा पहुंचा अपना देख लिया, ठीक है। और देखो एक बात यह है कि थोड़ा सा टेक्स्ट बुक होता है, हार्ड कॉपी का प्रयोग करो, हार्ड कॉपी का सॉफ्ट कॉपी का प्रयोग मत करो। लिखने की कोशिश करें करो, आदत लिखने की डालो, सुनने की आदत मत डालिए, ठीक है। लिखने की आदत डालिए, लिखोगे तो अच्छा हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये बातों का सिलसिला चलता रहेगा, बट आप अपनी तैयारी में पूरी तरीके से रुझान हो जाइए, पूरी तरीके से लग जाइए, ठीक है, क्योंकि आपके सामने अपनी जॉब का एक गोल है, ठीक है। अपने गोल पर पूरे तरीके से लगे रहिए, ठीक है, और अपने माँ बाप का सपना पूरा करिए। और उसमें हम भी अपना चंद जो है क्षण चंद समय भी उनमें अपना गंवाना चाहते हैं कि तुम भी कह दो कि हाँ भाई उस प्लेटफॉर्म से हमने जो है सफलता हासिल की है, ठीक है। तो मिलते हैं कल नए सेशन के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।